दो अलग अलग कार्रवाई में ई टिकट दलालों को पकड़कर उसके विरुद्ध आरपीएफ थाना नागपुर में रेल अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया है।
दिनांक 2 नवंबर को सूचना के आधार पर निरीक्षक सीआईबी नागपुर के एसके मिश्रा, उपनिरीक्षक आरके यादव, आरक्षक आनंद करवाड़े, आरक्षक आनंद जमदाले, प्रधान आरक्षक मनोज काकड़, सभी सीआईबी नागपुर तथा आरक्षक अश्विन पवार, वरिष्ठ मंडल सुरक्षा कार्यालय नागपुर तथा सीताबर्डी नागपुर के पुलिस कर्मियों की मदद से Vasupujya general stores railway station के सामने नागपुर में रेड की गई। रेड के दौरान दुकान पर बैठे व्यक्ति मनीष मोहनलाल तोरावत, उम्र 35 वर्ष, निवासी मोहन नगर नागपुर बताया गया। रेल आरक्षण ई टिकटों के बारे में पूछने पर अनभिज्ञता जाहिर की। बाद गहनता से पूछताछ करने पर दुकान के काउंटर से 2 नग पुरानी रेल आरक्षण ई टिकट जिनका मूल्य 3760 पाया गया। बाद अपने लैपटॉप से 29 नग पुरानी रेल आरक्षण ई टिकट जिनका मूल्य 34,221.3 पाया गया, जो दुकान मालिक ने एक पर्सनल फेक यूजर आईडी के माध्यम से ग्राहकों की मांग पर ग्राहकों से टिकट किराए के अतिरिक्त 200 से 300 रुपए कमीशन लेकर रेल आरक्षण ई टिकटों की कालाबाजारी करने का गुनाह स्वीकार किया। बाद उपनिरीक्षक आरके यादव द्वारा एक MI mobile जिसकी कीमत 3000, एक नग HP company का लैपटॉप कीमत 20,000, एक नग इप्सॉन कंपनी का प्रिंटर कीमत 10,000, एक माउस कीमत 200, मोबाइल 31 नग रेल आरक्षण ई टिकट जिनका मूल्य 37,981.3, कुल कीमत 71,181.3 रुपए को जब्ती पंचनामा के तहत जब्त किया गया। बाद आरपीएफ थाना नागपुर को आरोपी तथा जब्त माल के साथ सुपुर्द कराने पर निरीक्षक नागपुर आरआर जेम्स के आदेशानुसार उपनिरीक्षक विनोद खरमाटे द्वारा आरपीएफ थाना नागपुर में अपराध क्रमांक 860/2020 रेल अधिनियम की धारा 143 के तहत मामला दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार किया गया। मामले में जांच जारी है। दिनांक 2 नवंबर को सूचना के आधार पर निरीक्षक सीआईबी नागपुर एसके मिश्रा, उपनिरीक्षक नागपुर मनोज धायगुड़े, प्रधान आरक्षक सुरेश डुलगच तथा आरक्षक अमित बारपात्रे, वरिष्ठ मंडल सुरक्षा कार्यालय नागपुर तथा सीताबर्डी नागपुर के पुलिस कर्मियों की मदद से holiday expert Ganesh Tekdi railway station के सामने नागपुर में रेड की गई।
रेड के दौरान दुकान पर बैठे व्यक्ति आशुतोष नंदनवार उम्र 31 वर्ष, निवासी शांतिनगर कॉलोनी नागपुर बताया गया। रेल आरक्षण ई टिकटों के बारे में पूछने पर IRCTC द्वारा जारी ब्लू स्टार कंपनी का डोंगल होना बताया। बाद गहनता से पूछताछ करने पर उसने बताया कि IRCTC का डोंगल काम नहीं करने पर अपनी दो पर्सनल ID से ग्राहकों की मांग पर ग्राहकों से टिकट किराए के अतिरिक्त 50 रुपए कमीशन लेकर रेल आरक्षण ई टिकटों को निकाल कर देता है। बाद उसकी अनुमति से आरक्षक अमित बारापात्रे द्वारा उसके लैपटॉप से दो पर्सनल ID से 3 नग पुरानी रेल आरक्षण ई टिकट जिनका मूल्य 1829 पाया गया। बाद दुकान के काउंटर को चेक करने पर एक नग रेल आरक्षण काउंटर टिकट जिसका मूल्य 310 पाया गया। दुकान पर बैठे व्यक्ति द्वारा कमीशन लेकर रेल आरक्षण ई टिकटों की कालाबाजारी करने का गुनाह स्वीकार करने पर उपनिरीक्षक मनोज धायगुड़े द्वारा उक्त 4 नग पुरानी रेल आरक्षण टिकट जिसकी कीमत 2139 तथा एक रियलमी मोबाइल कीमत 15,000, एक नग लिनोवो कंपनी का लैपटॉप कीमत 25,000, एक नग सैमसंग कंपनी का प्रिंटर कीमत 5,000, एक कीबोर्ड, एक नग माउस, एक डोंगल कुल कीमत 47,139 जब्ती पंचनामा के तहत जब्त किया गया। बाद निरीक्षक नागपुर RR James के आदेशानुसार उपनिरीक्षक मनोज धायगुड़े द्वारा RPF थाना नागपुर में अपराध क्रमांक 861/2020 रेल अधिनियम की धारा 143 के तहत मामला दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार किया गया। मामले में जांच जारी है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहोट के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।